नमश्कार दोस्तों आप देख रहे हैं डाइटीशन लक्ष्मी डॉक्टर विनीत और मैं हूँ आपके अपनी डाइटीशन एंड मास्टर इन फार्मसी लक्ष्मी याद और हम बात करने जा रहे हैं आज प्री गाबलेन कैपसूल के बारे में यह सारी बाते आज के वीडियो में हम देखने जा रहे हैं तो बने रहेगा इस वीडियो में लेकिन सबसे पहला काम इस चैनल को सबस्क्राइब करना ताकि आपको सारी हैल्थ इन्फरमेशन डाइट प्लान मैडिसन रिव्यू सबसे पहले मिल सके चलिए शिरू करते हैं आज का यह वीडियो दोस्तों सबसे पहली चीज यह कैपसूल होती क्या है तो यह एक एंटी एपिलेप्टिक मैडिसन है यह एक एंटी कनवल्जंट मैडिसन है जब आपने सुना होगा मिरगी के जो पेशन्ट होते हैं उनको यह दी जाती है अब यह काम कैसे करती है यह जो ब्रेइन से रिलीज होने वाले नियूरो ट्रांस्मीटर डोपामाइन सेरो टोनिन इनको जो है इनिबिट करती है जिसकी वज़य से आपके ब्रेइन को संसेशन नहीं पहुच पाता और आपको दर्द में कमी महसूस होती है मिरगी के अलावा यह जो मैडिसन है यह डियाब और कौन सी बिबारी में कौन सी स्टेज पे यह मैडिसन प्रिसक्राइब की जानी है दोस्तों चले अब हम शुरू करते हैं देखते हैं कि इसके डोजिस क्या है मार्केट में यह बहुत सारे फॉर्म में अवलेबल है 25 mg, 50 mg, 75 mg, 100 mg, 150 mg, 200 mg, 250 mg, 300 mg, 330 mg जैसा कि आप देख रह में स्ट्रेंथ में यह मार्केट में अवलेबल है अब आपका डॉक्टर यह डिसाइड करेगा कि आपको यह मैडिसन कौन से स्ट्रेंथ की प्रिसक्राइब करनी है और कैसे लेनी है इसका जो यूजुवल मैग्जिमम डोज होता है वो भी मैं आप लोगों उसको बता देत हूँ वो होता है 300 mg पर दे कोई भी पेशन 300 mg पर दे इसका मैडिमम डोज है इसके ऊपर यह मैडिसन नहीं दी जाती और जो इसका इनीशल डोज है वो है 50 mg 3 ताइमस इन डे आफ्टर मील तो यह रहा इसका डोजिंग पूरा जो मैंने आपसे शेयर किया है अभी और डोज लेना कितना है और कब लेना है यह depend करता है आपकी disease condition पे चलिए दोस्तों अब हम शुरू करते हैं देख लेते हैं कि इसके side effects क्या क्या है इसके side effects बहुत जादा है पर जो most common side effects है वो मैं आप सबसे share कर रहे हूं सबसे पहला है infection होने के chances patient को होते हैं अगर आप यह medicine ले रहे सिर्भारी लगता है आप इस medicine को लेने के बाद car drive नहीं कर सकते हैं abnormal gut हो जाता है swelling आ सकती है confusion हो जाता है vertigo हो जाता है weight gain भी होता है patients को क्योंकि इस medicine को लेने के बाद भूग बहुत जादा बढ़ती है तो जैसा कि आप देख रहे हैं इतने सारे side effects हैं तो हमीशा यह medicine आपक कर लेते हैं pregnancy में यह medicine दी जा सकती है क्या तो pregnancy में यह medicine दी जा सकती है पर वो आपका doctor decide करेगा जब तक doctor के पास कोई और alternative medicine होती है तब तक doctor इसको prescribe नहीं करता क्योंकि risk benefit ratio जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था उसी ratio पे हमारी जो pathy है हमारा जो Indian science है medical science है वो काम करता है त आप सबको यह जांकारी अच्छी लगी हो इस चैनल को like subscribe और share करना मत भूलिएगा अपना ध्यान रखिएगा bye bye बोलने से पहले मैं आपको इस चीज बताना चाहूंगी कि यह सारी जानकारी education purpose के लिए है please consult with your doctor before taking this medicine इस दवा को लेने से पहले आपके doctor से जरुर consult कीजेगा ले चल इस चल्ग है झाल झाल